एक अंधेरे रात की कहानी थी, जहां एक जिंदगी के अनजान कोने में एक पुराने हवेली में एक रूह बसी थी। हवेली के दीवारों में एक गहरी सांस सी थी, जैसे कोई अपनी दर्दभरी कहानी सुना रहा हो। वहां के लोग कहते थे कि रात के समय वहां अजीब अजीब आवाजें सुनाई देती हैं, जो हर किसी को डरा देती थीं। एक दिन एक नौजवान रहस्यमयी खोजी ने उस हवेली की ओर रुख किया। वह थोड़ी हैरान थी, पर उसकी जिज्ञासा उसे अग्री कर रही थी। हवेली के दरवाजे पर उसने कड़ी से कड़ी दस्तक दी और वह वहां के रूह से मिली। रूह एक विरासती हवेली की गहराइयों से बोली, तुम यहाँ कैसे आए हो? नौजवान खोजी ने कहा, मुझे तुम्हारी कहानी सुननी है, जो लोग कहते हैं यहाँ होती है। रूह ने कहा, मेरी कहानी बहुत भारी है, क्या तुम इससे डरोगे नहीं? खोजी ने मुस्कराते हुए कहा, कहानियां तो सिर्फ कहानियां होती हैं, मैं तुम्हारी सुनना चाहता हूँ। रूह ने शुरू किया अपना दर्दभरा सफर। वह एक समय की यात्रा कर रही थी जब उसे अपने प्रियतम से बिछड़ा गया था। उसकी यात्रा में उसने अपनी भूखी और प्यासी रूह को अपनी चाहत से मिलाया, पर उसे वापसी का रास्ता नहीं मिला। वह बिल्कुल अकेली हो गई थी और उसकी आवाज़ उस अंधेरे हवेली में गूंथी गई। रूह ने कहा, मेरी यह विलापी कहानी सुनकर तुमने अपना साहस दिखाया है। नौजवान खोजी ने कहा, तुम्हारी कहानी ने मुझे सिखाया है कि हर मुश्किल का सामना करना महत्वपूर्ण है और हर कहानी के पीछे एक सीख होती है। रूह ने धीरे से कहा, तुमने सच कहा और तुम्हारी साहस भरी खोज ने मुझे भी नई आशा दी है। दोनों ने मिलकर एक नए सफर की शुरुआत की, जहां कहानियों का सामंजस्य और सीख से भरा मिला। वे दोनों हवेली के अंदर घूमते घूमते नए रहस्यों का पता लगाने लगे। रूह ने अपने अत्यंत विद्यार्थी अनुभवों से बताया कि कैसे वह एक समय मानव थी और उसकी चीख और रोंगटे खड़े कर देने वाली कहानी उसे एक अनदेखी दुनिया में ले गई थी। नौजवान खोजी ने सवाल किया, तुम यहाँ अकेले क्यों हो? रूह ने उसे अपने पिछले यात्रा का सच्चा कारण बताया। उसे वापसी का रास्ता मिला था, लेकिन उसने अपने साथी को खो दिया था। अब वह एक दुनिया में फिर से बसने का तरीका ढूंढ रही थी और खोजी ने उसका साथ देने का निर्णय किया। वे दोनों ने मिलकर हवेली के हर कमरे को जांचा और हर रात उन्हें नई कहानियों का पता चलता। रूह ने बताया कि यह हवेली सचमुच एक आभूषित रहस्यों का भंडार है, जिन्हें सुनकर किसी की रूह कांप जाती है।
खोजी ने इस रहस्यमयी हवेली के सबसे गहरे कोने में एक चेस्ट खोजी, जिसमें अनगिनत सीधे सवाल और उत्तर छुपे थे। वे चेस्ट की खोज में डूबे रहे और नए रहस्यों का पता लगाते रहे। धीरे धीरे हवेली में एक नई ऊर्जा बढ़ गई और उसकी दीवारों में जीवंतता घेरी बैठी थी। रूह और खोजी ने साथ मिलकर इस अद्वितीय स्थान को एक नए जीवन की ऊर्जा से भर दिया। इस कहानी से सीख है कि हर कदम पर नई जानकारी और साहस से भरा होता है और हर रूह के पीछे एक अनगिनत कहानी बसी होती है जो सिर्फ सुनी जाने की कीमती है। एक दिन रूह और खोजी ने हवेली के एक बंद कमरे में एक पुरानी पुस्तक पाई, जिसमें चित्रित थीं विभिन्न जगहों की कहानियां। एक खास कहानी ने उनका ध्यान खींचा, जो एक विचित्र देवता के बारे में थी। इस कहानी के अनुसार वह देवता अन्य लोगों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक रूप में परिणाम हो जाता था। उसका रहस्यमय रूप था कि वह केवल वही कार्रवाई करता था जो उस व्यक्ति की सच्ची आवश्यकता थी। रूह और खोजी ने इसे एक नई दिशा में सोचने का कारण माना और उन्होंने यह समझा कि वे भी अपनी जिंदगी को इसी तरीके से देख सकते हैं। उन्होंने तय किया कि वे भी दुनिया की सभी रहस्यमय अनजानी कोनों को समझने के लिए सकारात्मक रूप से उपयोग करेंगे। इस तरह रूह और खोजी ने एक दूसरे के साथ मिलकर नए संभावनाओं की ओर बढ़ते हुए हवेली के अनजाने रहस्यों को सुलझाने में सक्षम हुए। उनकी यह यात्रा नहीं सिर्फ रूह को उसके पूर्वजन्म का समय याद दिलाने के लिए थी, बल्कि यह एक नए और अद्वितीय समृद्धि के क्षेत्र में भी उन्हें ले जा रही थी। इस तरह हवेली में बसे रूह और खोजी ने एक दूसरे को सहारा देकर नई जिंदगी की दिशा में बढ़ने का संकल्प किया और उन्होंने इस अजीब अजीब हवेली में एक नया मायाजाल बुन लिया।